जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Academy राजस्थान के सबसे लोकप्रिय ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मित्रों, थोड़ी क्लास लेट हुई है, इसके लिए माफ़ी चाहेंगे, क्योंकि इससे पहले जो क्लास चल रही थी वो चल रही थी महिला व बाल अपराध की। महिला व बाल अपराध RAJASTHAN POLICE CONSTABLE SUB INSPECTOR के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक है। उसकी आज अपनी मैराथन क्लास हुई थी, पूरा सिलेबस हमने उस एक ही क्लास में कवर करवा दिया है। इससे पहले वो क्लास हो चुकी है, आप चैनल पर जाकर वीडियो देख लेना, उस क्लास का मिल जाएगा आपको, ज़रूर देखें और उसका लाभ आप उठाएं, क्योंकि पूरी डिटेल के साथ उसमें हमने महिला बाल अपराध कवर कर लिया है। और अपनी ये क्लास सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, चाहे आप RAJASTHAN POLICE CONSTABLE, पटवारी, सब इंस्पेक्टर, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये राजस्थान जीके का टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। आज हम बात करेंगे राजस्थान की बावड़ियाँ व तालाब। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, इसमें आपको गलत युग्म को चुनना है, कौन सा युग्म गलत है। कहने का मतलब क्या है, एक तरफ आपको जल राशि दी गई है, दूसरी तरफ आपको स्थान या जिला दिया हुआ है। ठीक है, बात करें इधर गेब सागर झील की, कायलाना झील, चांद बावड़ी या गढ़ी सीसर, ये काम पर है, आपको मिलान करना है कुल मिलाकर, यानी इसके अंदर गलत युग्म कौन सा है वो चुनना है। देखो गेब सागर झील कहाँ पर है, गेब सागर डूंगरपुर में है, कायलाना झील जोधपुर में है, चांद बावड़ी दौसा और गढ़ी सीसर बीकानेर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, गढ़ी सीसर बीकानेर, जो बिल्कुल गलत है। तो बाकी ये तीनों एकदम राइट है। बिल्कुल सभी का राइट आंसर है, जिसको भी आ रहा है कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दें और एक बार क्लास को लाइक और शेयर कर दें ताकि सभी मित्रों तक ये क्लास पहुंच सके। अगला प्रश्न, तालाब ए शाही, तालाब ए शाही कहाँ पर है, धौलपुर में है। इसका निर्माण जहांगीर के किस मनसबदार ने करवाया, जलाल खां, अमीर खां, सुले खां या हमीद खां। बिल्कुल तालाब ए शाही का निर्माण जहांगीर के किस मनसबदार के द्वारा करवाया गया, आंसर आ चुका है सुले खां, सुहेल खां, बिल्कुल सुहेल खां से बिल्कुल राइट आंसर है। बढ़ते हैं साथियों अगले क्वेश्चन की ओर। राजस्थान में दूध बावड़ी कहाँ पर स्थित है? दूध बावड़ी, दूध की बावड़ी कहाँ पर है? सुजानगढ़ चूरू, माउंट आबू सिरोही, शाहपुरा भीलवाड़ा, बिजोलिया भीलवाड़ा। बिल्कुल आंसर बताएं क्या होगा, दूध बावड़ी कहाँ पर है? सभी का राइट आंसर आ चुका है। माउंट आबू कहाँ पर है? सिरोही में, यहाँ पर दूध बावड़ी है। अगले प्रश्न की बात करें तो हाड़ी रानी की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? हाड़ी रानी की बावड़ी कहाँ पर है? शाहपुरा भीलवाड़ा, आमेर जयपुर, टोडा राय सिंह टोंक या कोलायत झील बीकानेर, कोलायत बीकानेर। तो आंसर बताएं देखें। बिल्कुल यहाँ पर से राइट आंसर आ चुका है, टोडा राय सिंह टोंक के अंदर है हाड़ी रानी की बावड़ी।
अगला प्रश्न, नवलखा बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? रानी पिरमल देवी, महारावल आसकरण, महारावल शिव सिंह या राम सिंह? बिल्कुल सभी का राइट आंसर आ चुका है कमेंट बॉक्स में, ए हो जाएगा, रानी पिरमल देवी ने इसका निर्माण करवाया। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला देखें, पन्ना और मीना की बावड़ी कहां पर स्थित है? शाहपुरा, माउंट आबू, बयाना या आमेर? पन्ना मीना की बावड़ी कहां पर है? तो बिल्कुल आमेर, बिल्कुल आमेर जयपुर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पन्ना लाल शाह का तालाब कहां पर स्थित है? पन्नालाल, जो पन्नालाल जी है इनका तालाब कहां पर है? खेतड़ी, आमेर, शाहपुरा या कपासन? बिल्कुल आंसर बताएं कमेंट बॉक्स में। तो पन्नालाल जी का जो तालाब है साथियों वो है खेतड़ी झुंझुनू में, बिल्कुल ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, सेठानी का जोहड़ कुंड कहाँ पर स्थित है? कई बार एग्जाम में पूछा जाता है सेठानी जी का जोहड़ कुंड कहाँ पर है? कोटा, सीकर, जयपुर या चूरू? बिल्कुल चूरू में। कहाँ पर है? चूरू जिले में है। जो भी विद्यार्थी दे रहे हैं सभी का राइट है। स्वागत है सभी का, गुड इवनिंग। थोड़ी क्लास लेट शुरू हुई क्योंकि पहले महिला बाल अपराध की थोड़ी क्लास लंबी चल गई थी, जिसकी बाद में अपने इस क्लास को स्टार्ट किया है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है, आप आंसर दें। राजस्थान के किस जिले में अजबगढ़ व बानगढ़ नामक बावड़ी स्थित है? अजबगढ़ और बानगढ़ बावड़ियां कहां पर है? उदयपुर, जयपुर, बूंदी या अलवर? बिल्कुल अलवर। सभी का करेक्ट आंसर आ चुका है अलवर में। अगला देखो, एक चट्टान नामक बावड़ी किस स्थान पर स्थित है? आमेर, मंडोर, कोलायत या जयपुर? एक चट्टान नामक बावड़ी कहाँ पर है? मंडोर, जोधपुर में। सभी का राइट है। अगला प्रश्न देखें, बाई जी की बावड़ी राजस्थान के किस स्थान पर स्थित है? बाई जी की बावड़ी राजस्थान के किस स्थान पर स्थित है? तो बताएं साथियों, बाई जी की बावड़ी कहाँ पर है? आमेर, अभेड़ा, शाहपुरा या बनेड़ा भीलवाड़ा? तो बिल्कुल राइट आंसर आ चुका है विद्यार्थियों का, बनेड़ा भीलवाड़ा के अंदर है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, गुलाब व श्याम बावड़ी राजस्थान के कौन से जिले में है? गुलाब व श्याम बावड़ी कोटा, बूंदी, जयपुर या जोधपुर? बिल्कुल बूंदी में है। कहां पर है? बूंदी में। राजस्थान के कौन से जिले में नैणसी बावड़ी स्थित है? नैणसी बावड़ी कहां पर है? जयपुर, बे जोधपुर, से उदयपुर, दे है बीकानेर। सभी का करेक्ट आंसर आ चुका है जोधपुर।
राइट आंसर बे हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। राजस्थान के किस जिले में अजीत सागर तालाब स्थित है? सीकर, झुंझुनू, बीकानेर या जयपुर? अजीत सागर तालाब झुंझुनू में स्थित है। इसका राइट आंसर बे हो जाएगा, झुंझुनू जिला। नेक्स्ट, बिनोता की बावड़ी राजस्थान में कहाँ स्थित है? कई बार एग्जाम में पूछी गई। बिनोता की बावड़ी शाहपुरा, आमेर, बड़ी सादड़ी या कोलायत? आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में आना चाहिए। बड़ी सादड़ी चित्तौड़गढ़, बिल्कुल राइट आंसर से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, किशोर सागर झील या इसे किशोर सागर तालाब भी बोला जाता है, ये कहाँ पर स्थित है? बूंदी, किशनगढ़, उदयपुर या कोटा? राइट आंसर दे हो जाएगा कोटा। क्या हो जाएगा? कोटा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। गढ़ी गड़ीसर सरोवर कहाँ पर स्थित है? एग्जाम में कई बार पूछा गया। तो गड़ीसर तालाब कहाँ पर है? उदयपुर, जैसलमेर, माउंट आबू या बीकानेर? जो भी विद्यार्थी इसका आंसर बे दे रहे हैं उन सभी का करेक्ट है जैसलमेर। अगला प्रश्न, कोटा के किशोर सागर तालाब में जग मंदिर का निर्माण किस रानी ने करवाया? जग मंदिर का निर्माण किस रानी के द्वारा करवाया गया? मूसी महारानी, ब्रिज कंवर, सौभाग्य देवी या प्रेमल दे? आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में आ चुका है विद्यार्थियों का, ब्रिज कंवर, सभी का राइट आंसर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बिल्कुल अगला प्रश्न, फूल सागर तालाब कहाँ पर स्थित है? कोटा, बूंदी, उदयपुर या चित्तौड़गढ़? फूल सागर तालाब कहाँ पर स्थित है? तो आंसर बी राइट हो जाएगा, आंसर बी राइट हो जाएगा बूंदी। अगला देखें, कपूर सागर, बिल्कुल कपूर सागर नामक कुंड किस स्थान पर स्थित है? ये कुंड है, ध्यान रखना, कपूर सागर। कपूर सागर कुंड कहाँ पर स्थित है? बिजोलिया, अचलगढ़, बड़ी सादड़ी या बयाना? राइट आंसर अचलगढ़ सिरोही, सभी का करेक्ट आंसर आ चुका है। नेक्स्ट, हेमावास नामक तालाब, हेमावास नामक तालाब कहाँ पर स्थित है? अलवर, दौसा, पाली या जालोर? राइट आंसर पाली बिल्कुल सही है। हेमावास तालाब पाली में स्थित है। अगला प्रश्न, पथराला व पिथाना नामक जोहड़ा कहाँ पर स्थित है? कौन सा कौन सा पूछा गया है? पथराला व पिथाना नामक जोहड़ा कहाँ पर स्थित है? झुंझुनू व चूरू से अलवर, दह जयपुर। इसका राइट आंसर बे हो जाएगा चूरू।
नेक्स्ट, तिवाड़ी नामक झालरा किस जिले में स्थित है? ए अजमेर, बी जोधपुर, से जयपुर, दे उदयपुर। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा जोधपुर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। डूंगरपुर में स्थित नवलखा बावड़ी का निर्माण रानी पिरमल देवी ने कब करवाया था? पंद्रह सौ छियासी ईस्वी, बे है पंद्रह सौ बयासी ईस्वी, से पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी और दे है पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए पंद्रह सौ छियासी ईस्वी के अंदर, पंद्रह सौ छियासी ईस्वी। नेक्स्ट, पग बावड़ी कहाँ पर स्थित है? पग बावड़ी कहाँ पर है? जसोल, बिल्कुल, मिकलसर, आभानेरी, आमेर। पग बावड़ी कहाँ पर स्थित है? मोकलसर, बाड़मेर। इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सिरोही जिले की चंपा बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? चंपा बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? चंपा कंवर, पिरमल दे, मानबाई, रतन कंवर। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा चंपा कंवर। नवलखा नामक तालाब कहाँ पर स्थित है? नवलखा से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, मैंने टेलीग्राम में डाल दिए हैं ऑलरेडी। बूंदी, डूंगरपुर, बारा या चित्तौड़गढ़। तो नवलखा नामक तालाब कहाँ पर स्थित है? तो ये बारा में है। महिला बाग, महिला बाग झालरा किस जिले में स्थित है? उदयपुर, जयपुर, बूंदी या जोधपुर। महिला बाग झालरा जोधपुर में है। कहाँ पर है? जोधपुर। अगला प्रश्न, दूध तलाई नामक तालाब कहाँ पर स्थित है? दूध तलाई तालाब उदयपुर, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़ या बांसवाड़ा। इसका राइट आंसर उदयपुर हो जाएगा। ए जो भी विद्यार्थी दे रहे हैं सभी का राइट है। अभी तक क्लास को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से करें। जैत सागर तालाब कहाँ पर स्थित है? उदयपुर, बूंदी, अजमेर या माउंट आबू। जैत सागर तालाब बूंदी में है। कहाँ पर है? बूंदी में। इसका राइट आंसर बे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण रहेगा एग्जाम की दृष्टि से। पन्ना मीणा की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? इसका right answer A Shahpura, Bijolia, Bundi, Amer, Bayana, Sariska, Khandela या कामा। इसका राइट आंसर बे हो जाएगा बूंदी, आमेर। तो आज की क्लास में इतने ही क्वेश्चन थे, छोटी सी क्लास थी। सभी का आंसर आपको PDF में नीचे मिल जाएगा, तीस परसेंट थे सभी का। और हमारा Telegram group, Instagram ID study exam academy के नाम से है और इसमें आप जुड़कर इसकी PDF प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद। मिलते हैं कल एक नई बेहतरीन क्लास के साथ। महिला बाल अपराध वाली किसी को क्लास देखनी तो वो देख लेना और उसको ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर भी कर सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।